नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजय कुमार और आप देख रहे हैं साइबर प्रतिभा।
आज का हमारा टॉपिक है कि Kali Linux में का जो network adapter होता है उसको कॉन्फ़िगर कैसे करेंगे। बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, लोग बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं कि हमारे Kali Linux हमने इंस्टॉल कर लिया है लेकिन उसमें आईपी एड्रेस नहीं दे पा रहा हूँ, या वो अपने आप आईपी एड्रेस नहीं ले रहा है। तो और बिना आईपी एड्रेस के Kali Linux का नेटवर्क में कोई यूज़ नहीं है। तो सबसे पहले चाहे तो आपने वर्चुअल मशीन में इंस्टॉल किया हो, या फिर आपने अपने लैपटॉप में इंस्टॉल किया हो, या फिर आपने अपने डेस्कटॉप में इंस्टॉल किया हो, या फिर आप एक लाइव डीवीडी किसी भी सिस्टम में चला रहे हैं, तो सब सारे सिस्टम में एक ही तरीके से एक ही तरीके से जो है आईपी एड्रेस दिया जाता है Kali Linux के लिए। तो सबसे पहले तो आप टर्मिनल ओपन कर लीजिए। यहाँ पर आप ये देखेंगे टर्मिनल है, या फिर इसका शॉर्ट की भी आती है, अल्ट कंट्रोल टी प्रेस करेंगे तो टर्मिनल ओपन हो जाएगा। और या फिर यहाँ पर जाकर के आप टर्मिनल एलुमिनेटर या फिर यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं टर्मिनल। इस तरह से जब आप सर्च करेंगे तो आप टर्मिनल ओपन कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि जितनी भी कमांड एग्जीक्यूट होती हैं वो टर्मिनल के द्वारा यूज होती हैं। यहाँ पर ये कुछ मुझे छोटा सा लग रहा है तो मैं इसको बढ़ा लेता हूँ, कंट्रोल और प्लस आप इसमें करेंगे तो इसका साइज थोड़ा बढ़ जाएगा। कि हम Network Configuration को बेसिक कमांड है, पहले भी मैंने डिस्क्राइब की हुई है ifconfig, या आप अगर लाइनक्स से फैमिलियर हैं तो आप इस कमांड के बारे में अच्छे से जानते होंगे। तो ifconfig आप यूज करेंगे तो आपको डिटेल मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कमांड नॉट फाउंड का एरर आ रहा है, तो इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, क्योंकि जो नेटवर्क मैनेज करने की कमांड होती है वो कमांड बेसिकली एक सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर द्वारा चलाई जाती है। लेकिन यहाँ पर मैं एक नॉर्मल यूजर की तरह लॉगिन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं डॉलर साइन दिखाई देता है। डॉलर साइन का मतलब हो गया कि मैं एक नॉर्मल यूजर के द्वारा लॉगिन हूँ और इस समय हम सिस्टम एडमिन की कमांड को रन नहीं कर सकता हूं। तो यहां पर डायरेक्टली आपको यह दिखा देता है कि कमांड नॉट फाउंड, ठीक है। अब कम, अगर इसको हम आप सूडो या तो यूज कर लीजिए सूडो रूट यूजर में, तो रूट यूजर के लिए आप एसयू कमांड का यूज करेंगे स्विच यूजर, और बिना किसी यूजर का नाम दिए हुए तो वो सीधे रूट में हो जाएगा। आपको रूट का यहाँ पे पासवर्ड देना है और आप ये रूट के यूजर आ गए, ठीक है। अगर आप रूट का यूजर का पासवर्ड नहीं मालूम है आपको, तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन दिया है कि रूट का यूजर का पासवर्ड कैसे फाइंड आउट करना है। अगर आप नहीं जानते हैं तो आप तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, आप इसी टर्मिनल से, इसी यूजर से जो है आप किसी तरह की कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं, क्योंकि जो पहला user by default Kali Linux में बनता है सूडो यूजर होता है, और सूडो यूजर के पास दोनों राइट्स होते हैं, यानी कि वो नॉर्मल यूजर की तरह काम करता है लेकिन वो सुपर यूजर की तरह भी काम कर सकता है। अगर किसी भी कमांड के पहले, जैसे ये हमने कमांड लिखी थी थोड़े समय पहले, अगर इसके आगे हम सूडो लगा दें तो हमें ये बता देगा कि ये जो कमांड रन करनी है वो सूडो के द्वारा रन करनी है।
यहाँ पर आपको करंट पासवर्ड देना होता है। करंट पासवर्ड जो भी आपने सेट किया है अपने Kali Linux के लिए, अपने यूज़र के लिए, तो आप उसका यूज़ कीजिए। और इस तरह से देखिए वही कमांड थी, सेम कमांड थी और यहाँ पर एग्जीक्यूट हुई है। तो इसको मैं क्लियर करने से पहले अब यहाँ पर जो हमने कॉन्फ़िगरेशन देखने के लिए ifconfig command का यूज़ किया था, तो यहाँ पर कुछ लिखा हुआ आ रहा है। तो इसमें ये E T H zero, E T H one और एल ओ। तो ई टी एच क्या है? Actually this is the short form of the Ethernet. Ethernet के शॉर्ट फॉर्म हो गई ई टी एच। तो ई टी एच ज़ीरो वन और ज़ीरो ज़ीरो और वन, ये दोनों उसका नंबर असाइन करता है कि कितने कनेक्टर, कितने अडाप्टर, कितने Ethernet आपके कंप्यूटर में कनेक्टेड हैं। Ethernet LAN कार्ड होता है, ना कि वैन कार्ड होता है। वैन के लिए अगर वाईफाई है तो डब्ल्यू LAN आएगा यहाँ पर लिखा हुआ। तो अभी हम इसे वर्चुअल मशीन का यूज़ कर रहे हैं और इसमें जो Ethernet है दो हमने कनेक्ट कर रखे हैं, ई टी एच ज़ीरो और ई टी एच वन, तो यहाँ पर दोनों स्वैप कर रहे हैं। और आप देखिए दोनों का IP एड्रेस, ये IP एड्रेस हो गया और ये नेट मास्क हो गया और ब्रॉडकास्ट एड्रेस ये हो गया। और इसके बाद डिफ़ॉल्ट गेटवे तो इसमें नहीं दिया हुआ है, ना ही नेम सर्वर दिया हुआ है। तो बेसिकली इसमें भी IP एड्रेस दिया हुआ है, ठीक है। ये तो था कि कॉन्फ़िगरेशन हमने चेक कर ली है ifconfig के द्वारा, या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं। अब जब भी आप यहाँ पर इस तरह से मतलब लॉगिन है नॉर्मल यूज़र से, तो जो भी ये if command run करेंगे वो आप एक सुपर यूज़र के द्वारा रन करेंगे, ठीक है। तो दोनों में एक ही कॉन्फ़िगरेशन आपको देखने को मिली है। अगर इसको ifconfig के बारे में ज़्यादा से जानना है तो या तो मैन कमांड का man ifconfig command use कर सकते हैं। ये मैन कमांड का यूज़ करके आप इसका मैनुअल पेज पढ़ सकते हैं। शॉर्ट अगर आपको देखना है कि इस कमांड का यूज़ कैसे कैसे करते हैं तो if config और सबसे पहले तो सूडो लगाना बहुत ज़रूरी है, if config और उसके बाद हाइपन हाइपन हेल्प का कमांड का यूज़ करेंगे तो आपको इससे रिलेटेड यानी कि जो भी है, ये देखिए इतने सारे तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब इसका ifconfig का दूसरा यूज़ ये होता है, सबसे पहले तो हमने इसकी कॉन्फ़िगरेशन देखी, दूसरा होता है कि जो अडाप्टर हैं, अडाप्टर अभी हमारे पास कितने हैं? आ, हमारे पास अडाप्टर जो हैं दो हैं, तीन हैं, एक तो ज़ीरो है E T H zero, Ethernet zero, Ethernet one और दूसरा है लूप बैक अडाप्टर। ये बाय डिफॉल्ट सारे में होता ही होता है, ठीक है। तीन अडाप्टर हैं तो बेसिकली इसका बाहर के कनेक्शन से कोई लेना देना नहीं होता है, किसी तरह की कनेक्टिविटी बाहर के नेटवर्क से नहीं बनाता है। लेकिन जो Ethernet है या डब्ल्यू LAN है, वाईफाई कार्ड है, वो आपके बाहर बाहरी नेटवर्क के साथ में कम्युनिकेशन बनाता है, कनेक्शन बनाता है। इन दोनों में से अगर मान लो दो हैं, आप चाहते हैं कि एक को डाउन कर दें यानी कि एक को डिसेबल कर दें, तो उसको डिसेबल करने के लिए ये कमांड यही रहती है, यानी कि जो कमांड है sudo ifconfig और इसके बाद में आपको लिखना है कि इसे आपको क्या करना है, अप डाउन करना है, बंद करना है, यानी कि उसे बंद करना है, डाउन कर देना है। हाँ, यहाँ पर एक बात और थी कि जो दिखा रहा है यहाँ पे इंटरफेस इंफॉर्मेशन नहीं दी हुई है, तो डिवाइस का यहाँ पे मैंने नाम नहीं दिया था। डिवाइस का नाम इससे पहले देना होता है, वो मैं दे देता हूँ ई टी एच ज़ीरो। मैं ज़ीरो को डाउन कर रहा हूँ या फिर वन को डाउन करता हूँ, वन को डाउन कर देता हूँ और फिर से यहाँ पे वही कमांड सूडो आई। यहाँ पर आप देखेंगे कि ये Ethernet वन जो ई टी एच वन है ये डाउन हो गया है। डाउन होने पर क्या होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो IP एड्रेस पहले दिया हुआ था वो IP एड्रेस इसका रिमूव हो गया है। अब सीधे मैक एड्रेस इसका दिखा रहा है। और दूसरी चीज़ ये आती है कि अगर इसको आपको डिसेबल करना है तो आप कमांड वही यूज़ करेंगे अप वाली। अप का मतलब होता है चालू हो जाना, और ई टी एच ज़ीरो दोनों को हम अप और डाउन कर देते हैं। ठीक है, तो अब सेम चीज़ ये आप देखेंगे कि ये वाली कमांड है और इस कमांड में देखिए आप, अब इसने ई टी एच वन ने जो है दोबारा IP एड्रेस ले लिया है। तो IP एड्रेस लेने का मेन कारण यही था, ये अप हुआ और अप होने के बाद इसको IP एड्रेस मिल गया। चलो ये तो था कि कैसे हम इनेबल और डिसेबल करेंगे नेटवर्क को। कभी-कभी क्या होता है कि हमारा नेटवर्क कनेक्टिविटी आती है प्रॉपरली, IP एड्रेस नहीं मिल पाता है DHCP server के द्वारा, तो आप इसको डाउन करके अप करेंगे तो दोबारा वो अपने आप कॉन्फ़िगरेशन ले लेगा। तो IP एड्रेस देने के दो तरीके होते हैं। पहला तो होता है ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक IP एड्रेस लेता है, और दूसरा होता है स्टैटिक। तो स्टैटिक और ऑटोमेटिक IP एड्रेस में ये अंतर होता है। ऑटोमेटिक जो IP एड्रेस होता है वो DHCP server के द्वारा मिलता है, DHCP। और जो स्टैटिक IP एड्रेस होता है वो आपको मैनुअली देना होता है, यानी कि जो आप चाहते हैं वो IP एड्रेस दे सकते हैं, लेकिन ऑटोमेटिक में जो DHCP server चाहेगा वो आपके कंप्यूटर को IP एड्रेस मिलेगा। तो अब यहाँ पर IP एड्रेस हम असाइन करते हैं। असाइन करने की भी कमांड वही है, ifconfig। यहाँ पर आपको IP एड्रेस देना है, तो IP एड्रेस चलो इसका हम ETH zero one वाले का चेंज करते हैं। आप देखिए वन का ये है, इसका IP एड्रेस हम चेंज करते हैं। तो ETH1 यानी Ethernet का नाम देना पड़ेगा, किसका कॉन्फ़िगरेशन आप चेंज करना चाहते हैं और क्या कॉन्फ़िगरेशन रखना चाहते हैं, यानी कि वो IP एड्रेस क्या है जो आप रखना चाहते हैं। हम यहाँ पे वन ये IP एड्रेस इसका रखना चाहता हूँ। तो फिर से इसका IP config A करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर इसका IP एड्रेस चेंज हो गया है, ठीक है। और अगर इसका नेट मास्क भी हमें चेंज करना है तो बहरहाल तो नेट मास्क सही है इसके अकॉर्डिंग। तो अगर नेट मास्क भी हमें चेंज करना है तो फिर क्या करेंगे, इसको देने के बाद नेट मास्क दे देंगे। जो भी कभी-कभी हमें डिफरेंट नेट मास्क मिलता है जो असाइन करना होता है, अगर हमें असाइन करना है तो हम असाइन कर देते हैं। इसको इस तरह से करते हैं असाइन, ठीक है। अब आप देखेंगे कि इसका नेट मास्क जो है चेंज हो गया है। अगर आपको बेसिकली नेट मास्क चेंज करना है तो आपको इस तरह से कमांड यूज करनी पड़ेगी, फाइन। तो आप देखिए यहाँ पर नेट मास्क भी चेंज हो गया है। डिफॉल्ट गेटवे को कैसे ऐड किया जाए, रूट कमांड आती है, रूट कमांड से आपको गेटवे पता लग जाता है, ठीक है। डिफॉल्ट गेटवे इस समय जीरो जीरो दिया हुआ है, तो इसको ऐड करने के लिए आपको दूसरी कमांड यानी रूट का ही यूज करना पड़ेगा। रूट कमांड हो गया, फिर इसमें ऐड डिफॉल्ट गेटवे और फिर डिफॉल्ट गेटवे का IP एड्रेस यहाँ पे दे देता हूँ। सेम नेटवर्क का होना चाहिए डिफॉल्ट गेटवे, क्योंकि वन जो है डिफरेंट नेटवर्क का है। यहाँ पे देखिए आपने रूट हाइपन एन यूज़ किया है तो यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि ये जो है डिफॉल्ट गेटवे आपका ऐड हो गया है। चलो इसके बाद हम बात करते हैं कि DNS server को कैसे ऐड किया जाएगा, डीएनएस नेम सर्वर को कैसे ऐड किया जाएगा। तो नेम सर्वर बेसिकली एक फाइल होती है जिसके अंदर उसकी कॉन्फ़िगरेशन रहती है वो फाइल का नाम है, ये जो है आप देखिए कैट कमांड का यूज़ करता हूँ मैं ईटीसी के अंदर रिजॉल्व डॉट कॉन्फ के नाम से फाइल होती है, ठीक है। तो इसमें कॉन्फ़िगरेशन दिया रहता है। ये आप देखिए कि ये नेम सर्वर दिया हुआ है जो कि जनरेटेड बाय नेटवर्क मैनेजर, मैंने नेटवर्क मैनेजर के द्वारा इसे जनरेट किया गया है और ये नेम सर्वर है, ठीक है। तो इसमें एंट्री आप कर दीजिए, जो भी नेम सर्वर आप चाहते हैं उस नेम सर्वर की आप एंट्री कर दीजिए, ठीक है। आ, जैसे कि अब एंट्री कैसे करेंगे, तो एंट्री करने के लिए ये है कि आप इको कमांड का यूज़ कर सकते हैं। इको कमांड का यूज़ करने के बाद आप लिख दीजिए, इसमें एंट्री कर दीजिए नेम सर्वर, और नेम सर्वर के बाद ये यहाँ पे आएगा इको नेम सर्वर, और इसके बाद अगर आप जो पहले ऑलरेडी एंट्री की हुई है उसको रिमूव करके नई एंट्री करनी है तो आप इस तरह से कर दीजिए रिजॉल्व डॉट कॉन्फ, ओके। अगर आप चाहते हैं कि पुरानी एंट्री रहे, पहले तो ये करते हैं, ओ परमिशन डिनाइड, इसको भाई परमिशन नहीं है तो चलो रूट से करते हैं, देखते हैं स्विच करके रूट से यूज़र। अब रूट से यूज़ करने के बाद इको नेम सर्वर 8.8.8.8 और इसको करना है ईटीसी के अंदर, और सॉरी रिजॉल्व कैट कमांड का यूज़ करेंगे ये देखने के लिए। ये नेम सर्वर था, पुराना वाला रिमूव हो गया है। अगर इसमें आपको कोई दूसरा दो नेम सर्वर रखने हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इस तरह से रख सकते हैं। दूसरे नेम सर्वर की यहाँ पे एंट्री दे दीजिए, जो भी है 4.4.4.4, और फिर इसके बाद आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पर दोनों नेम सर्वर की एंट्री हो गई है, ठीक है। अब, अब तो ये आपको डीएनएस सर्वर का नाम। अब दूसरा ये आता है कि अगर हमने मैनुअली आईपी एड्रेस नहीं देना है, हाँ तो नेक्स्ट बात आती, ये आती है कि अगर आप मैनुअली कॉन्फ़िगर नहीं करना चाहते हैं, ऑटोमेटिक करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो DHCP क्लाइंट आपको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा आपको अपने लैपटॉप में। तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां जाकर के चेक कर सकते हैं। आपको हमारा आज का वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको हमेशा हमारे नए नए वीडियोस के अपडेट मिलते रहेंगे। Thanks for watching, see you in a next video.